हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं की जेसीवी पर पथराव कर कांश तोड़ दिये मौकी पहुंची पालिका के अधिशासी अधिकारी के साथ भी धक्का मुक्षी की अतिक्रम्यों ने दो बार पथराव किया पुलिस ने तीन युवकों को हिरासत में लिया तीनों लोगों को नारे बाजी कर विरोज जिताया पालिका अधिशाति अधिकारी ने सफाहि निरिक्षक अरजुन बावनिया और अधिक्रमन ध्वस्त करने के आदेश दिए इस पर सफाहि निरिक्षक पालिका 10 दी वह पुलिस के साथ मौके पर पहुचे जेसीबी से बनाए गए दिबार को हटाने का कारिश शुरू किया अचानक मौकी पर बड़ी संख्या में महिलाय वयूवक पहुच गए पालिका के कारवाय का विरोज जताया महिलाओं वयूवकों ने पत्थराव करना शुरू कर दिया जिससे भगदर मच गई महिलाओं वयूवकों ने जेसीबी पर भी पत्थराव कर दिया जिसे जेसीबी के कांश टूट गए अतिकरमियों ने जेसीबी चालक के साथ मारपीट की इस मौकी पर मौझूद एसाय तलका राम ने अतिरिक जापता बुलवाया अधिशासी अतिकारी त्रिक्मदान चारण वर पुलिस लवाजमा मौके पर पहुचा महिलाओं ने पत्थर उठाना शुरू कर दिया इस पर ईयो ने उन्हें पत्थर नहीं उठाने को कहा इस मात को लेकर महिलाओं वर यूवकों ने इयों के साथ धक्का मुकी की साती अतिक्रमियों ने दुस साहस का परिचे देते वे फिर से पत्थराफ कर दिया लेकिन पुलिस के आगे उनकी दाल नहीं गली पुलिस ने तीन यूवकों को दबोच लिया आपकारी निवासी हरीश कुमार किशनब कनेया को गिरफतार कर ठाने ले जाये गया पुलिस के कारवाई से अतिक्रमियों के होश फाक्ता हो गये महिलाओं ने गिरफतार किये गए तीनों यूवकों को छोडने की गुहार की लेकिन पुलिस के आगे उनकी एक नहीं चली महिलाओं ने जमकर हंगामा किया इन सबके बीज नगर पालिका का दस्ताफ बिना अतिक्रमन हटाए बेरंग लोट गया इस मौके पर पालिका उपाद्यक्ष कनेश आचार्य पाशोत मगंदान चारन समेथ बड़ी संखा में लोग मौजूर थे जागरुक टिवी के लिए आबुरोड से मनोच रस्या की रिपोर्ट